Hello students, welcome back. मैं हूं पीके निराला। एक बार फिर से Rebel English Classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। सारे बच्चों को गुड इवनिंग। फटाफट सारे बच्चे जुड़ जाइए और जो बच्चे नहीं जुड़ पाए उसे आज की क्लास का लिंक शेयर कर दीजिए। चलिए, आज का क्लास और आज का सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। जो बच्चे 2023 अर्थात इस साल एग्जाम देने वाले हैं, 4 फरवरी को उस बच्चे का एग्जाम है इंग्लिश का, उस बच्चों के लिए आज का क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। आप सभी बच्चे फटाफट जुड़ जाइए और इस आज के क्लास का लिंक शेयर कर दीजिए जो बच्चे नहीं जुड़ पाए हैं। तो चलिए, आप लोग तैयार हैं? आज हम लोग जो करने वाले हैं आपका मॉडल सेट आपको आज हम करवाएंगे। जो बच्चे एग्जाम देंगे 4 फरवरी को इंग्लिश का, वो बच्चे के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन आज का रहेगा। जिस तरह Bihar board में जो क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा ठीक उसी तरह आपको जस्ट लाइक उसी तरह आपको प्रैक्टिस करवाया जाएगा। तो आप लोग फटाफट आप तैयार हो जाए, कॉपी रखे सामने में, जो ऑप्शन आपको लगेगा सही है वो ऑप्शन कमेंट भी करेंगे और अपनी कॉपी में भी लिखते चलेंगे। ओके, तो आप लोग तैयार हैं? शुरुआत करें आज का सेशन। सारे बच्चों को गुड इवनिंग। फटाफट सारे बच्चे जुड़ जाइए। चलिए, अगर हमारी आवाज आपको सही वे में जा रहा है तो सारे बच्चे यस लिखकर कमेंट करें। जल्दी करो, जल्दी जल्दी सारे बच्चे जुड़ जाओ। चलो चलो, सारे बच्चे कह रहा यस सर, यस सर। चलो बहुत बढ़िया, आप लोग फटाफट जुड़िए। जो बच्चे नहीं जुड़े हैं उसे आज की क्लास का लिंक शेयर करो, जल्दी करो, शुरुआत करें। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं आज के सेशन में। बहुत ही शानदार क्लास होगा आज का और आप सभी बच्चे फटाफट जुड़ जाइए। बस इंतजार आप ही का है, फटाफट जुड़िए, जल्दी कीजिए। चलिए शुरुआत करें। आज के सेशन में आपको 50 क्वेश्चन करवाया जाएगा। आप पढ़ सकते हो, आपको 50 क्वेश्चन आपको करवाया जाएगा। आप ध्यान रखें, 50 क्वेश्चन आपको सारे प्रश्नों का जवाब आपको देना है। तो आप तैयार हो? क्वेश्चन शुरू करें।
यस करे या नहीं कि लेट से करे? चलो तैयार, तैयार हो? चलो यस सर। चलो पीडीएफ में मिल जाएगा। सारे बच्चे जो पीडीएफ चाहते हो इस क्वेश्चन का पीडीएफ भी दे दिया जाएगा, लेकिन एक दिन डिले होगा। कल के कल आपको हम पीडीएफ दे देंगे, ओके। लेकिन कल का जो सेशन होगा वह सेशन का आपका पीडीएफ कल ही मिल जाएगा, ओके। चलिए शुरुआत करें। चलिए आपका पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा है। चलिए जल्दी बताइए बच्चे, पढ़िए इस क्वेश्चन को। कहता चूज द करेक्ट सेंटेंस, सही सेंटेंस को चुनना है। इन चार ऑप्शन में से कौन से सेंटेंस सही है आप जल्दी चुनिए। समय आपके पास केवल केवल 20 सेकेंड दी जाएगी, आप फटाफट चुनो और सही ऑप्शन चुनकर कमेंट करो। चलो चलो रवि कुमार बहुत बढ़िया। देखिए देखिए बच्चे क्वेश्चन की जवाब बिल्कुल सही दे रहा है। चलिए जल्दी कीजिए सारे बच्चे, जल्दी कमेंट करके बताइए। चले चले अमित कुमार, चंदन कुमार, चलो सुभाष कुमार, चलो बहुत बढ़िया, जल्दी कमेंट करके बताओ कौन सा राइट होगा। चलिए लगभग बच्चे की जवाब ए आ रहा है। अब देखते हैं कौन सा सही होना चाहिए। चलिए आपका समय समाप्त हुआ, आइए देखते हैं कौन सा क्वेश्चन सही होगा। चूज द करेक्ट सेंटेंस, सही सेंटेंस को चुनना है। मेरे भाई आपने पढ़े होंगे निश्चित रूप से आपको, वन मिनट, चलिए आपको बताया गया होगा मेरे भाई क्या लगा हुआ, नौ no nowadays, this time, present time, at the moment, keep quiet अगर लगा हुआ रहे तो is are am plus verb का फोर्थ फॉर्म का यूज करते हैं, ओके। तो चलिए मेरे भाई यहां आप देख लीजिए आपका दिया हुआ है नौ, क्या दिया हुआ है नौ। तो आप देख लो मेरे भाई एम के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगती है, ठीक है। वर्ब का फोर्थ फॉर्म अकेला नहीं आता, उसके साथ हेल्पिंग वर्ब चाहिए इज आर एम, इसलिए ये ऑप्शन नहीं होगा। चलिए मेरे भाई वर्ब का थर्ड फॉर्म के साथ हेल्पिंग वर्ब चाहिए हैज हैव हैड, जो नहीं है इसलिए गलत है। चलिए यहां देखिए शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, वर्ब का फोर्थ फॉर्म है, इसलिए गलत है। आपका राइट ऑप्शन होगा ए, ओके। चले अधिकांश बच्चे ने राइट ऑप्शन ए सिलेक्शन किया था, बहुत ही अच्छे जवाब दिए हैं। चले अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर देना जवाब करेक्ट कहता है आपको कंबाइन कीजिए, दो सेंटेंस को कंबाइन करना है। क्वेश्चन है I miss the bus, I was late. जल्दी करो, जल्दी करो सारे बच्चे, राइट ऑप्शन कमेंट करो।
चलिए आपका समय समाप्त हुआ, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, आपका समय समाप्त हो गया। क्वेश्चन समझिए, कहता आई मिस द बस, मुझे बस छूट गई। अगला है आई वाज लेट, मैं लेट था। अधिकांश बच्चे की जवाब, कुछ बच्चे की जवाब बी आ रहा, बी आ रहा, बी आ रहा। आइए मेरे भाई, कहता I miss the bus when I was late, बिल्कुल गलत है। वन मिनट, थोड़ा सा आज एडजस्टमेंट में थोड़ा सा गड़बड़ी आ रहा है, क्योंकि बहुत दिन के बाद लाइव आए हैं, तो थोड़ा सा वेट कीजिए। चलिए, आपका क्वेश्चन है I miss the bus when I was late, बिल्कुल गलत है ये, ये नहीं होगा। चलिए, I miss the bus because I was late, ये भी नहीं होगा। चलिए, कहने के मतलब है मुझे बस छूट गई। अगर छूटने का कोई वजह होगा ना, कारण है, क्या लगेगा? कॉज है, कारण है, बिकॉज का इस्तेमाल होगा। I miss the bus because I was late. आपका राइट ऑप्शन, आपका राइट ऑप्शन क्या होगा? आपका राइट ऑप्शन डी होगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए, आपको चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर हैं, सही जवाब देना है। जल्दी करो, जल्दी करो सारे बच्चे, सारे बच्चे को गुड इवनिंग। फटाफट सारे बच्चे जुड़ जाइए, और जो बच्चे नहीं जुड़े हैं उसे आज की क्लास का लिंक शेयर कीजिए, जल्दी कीजिए। कहता the water of these rivers खाली स्थान डल्टी। आपको बताना है कि राइट ऑप्शन आपका इज होगा, आर होगा, हैज होगा या हैव होगा। जल्दी करो, जल्दी करो। कुछ बच्चे के जवाब सी आ रहा है, चलो चलो जल्दी करो। कुछ बच्चे के जवाब ए है, कुछ का जवाब बी है। अमित कुमार जवाब बी दिए हैं, रुपेश कुमार की जवाब भी बी है। चलो नीतीश कुमार जवाब ए दे रहे हैं, मतलब इज बता रहे हैं। चलिए चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ध्यान दीजिए मेरे भाई, आपका इस सेंटेंस का आपका सब्जेक्ट है वाटर।
क्या है मेरे भाई? वाटर है। और आपको पता है वाटर मटेरियल नाउन है और मटेरियल नाउन हमेशा सिंगुलर होता है और सिंगुलर वर्ब लेता है, इसलिए आपको यहां आपका राइट क्या होगा? सिंगुलर होगा। और सिंगुलर के हिसाब से आपका राइट ऑप्शन क्या होगा? इज होगा। इसलिए राइट ऑप्शन आपका क्या होगा? इज। यहां सिंगुलर वर्ब में हैज का इस्तेमाल नहीं होगा। किसका इस्तेमाल नहीं होगा? हैज का इस्तेमाल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? कारण है कि हैज पास में रखने के सेंस में होती है और यहां पास में रखने के सेंस में कोई सेंस नहीं है, इसलिए हैज का इस्तेमाल नहीं होगा। राइट ऑप्शन आपका ए होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। थोड़ा सा क्या है, आज कुछ दिनों के बाद लाइव आए हैं, थोड़ा एडजस्टमेंट में दिक्कत है, कैमरा भी सही वे में काम नहीं कर रहा है, बोर्ड भी सही वे में सही वे में चल नहीं रहा है, थोड़ा सा एडजस्टमेंट में दिक्कत है, लेकिन कल से आपको दिक्कत नहीं रहेगा। चलो थोड़ा जल्दी करो, जल्दी करो। आपके क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताना है, जॉन खाली स्थान in hospital for two weeks, जल्दी बताना है। चलिए चले, कुछ बच्चे की जवाब ए है, कुछ का सी है। चलो चलो जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। कुछ का जवाब सी है, चले कुछ का जवाब ए है, लेकिन जल्दी कीजिए सारे बच्चे, जल्दी कीजिए। राजू कुमार की जवाब ए है। चलो बहुत ही सुंदर। चले मेरे भाई आप देख लीजिए आपका समय समाप्त हो गया। चले मेरे भाई आप देख लीजिए यहां आपका क्या है, फोर टू वीक्स। और आपको पता है सिंस या for plus time present perfect continuous tense या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस होगी। सिंस या फोर प्लस टाइम किस टेंस को दिखाता है? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए आपको ज्ञात होगा हैज या have plus been plus verb का फोर्थ फॉर्म। तो बताइए मेरे भाई राइट ऑप्शन क्या होगा? चलो बहुत बढ़िया, कुछ बच्चे की जवाब ए आ रहा है और बिल्कुल सही जवाब आपने दिए हैं, ए ही होगा। चले अगला क्वेश्चन लेते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव क्वेश्चन है मेरे भाई, लुक खाली स्थान दिस पेंटिंग, जल्दी बताना है। ये प्रीपोजिशन आपको फिलअप करना है। चार ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए इन है, ऑप्शन बी एट है, ऑप्शन सी ऑफ है, option D O double F है। जल्दी बताना है, जल्दी बताना है, जल्दी बताओ क्या होगा। चलिए कुछ बच्चे की जवाब बी है, चलो कुछ की जवाब बी बी बी, बहुत सुंदर। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, सारे बच्चे कमेंट करके बताओ क्या होगा, चलो चलो नीतीश कुमार, रोहित कुमार, चले गुंजन कुमारी, गुंजन कुमारी भी ल, बी ए नहीं एट होगा। चलो चलो देखते हैं गुंजन क्या होना चाहिए। चलिए जल्दी कीजिए। चलिए आपका समय समाप्त हो गया। चलिए समय आपका समाप्त हो गया, ध्यान दीजिए आपका क्या होगा। चलिए ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, सही क्या होना चाहिए, सही क्या होना चाहिए। वन मिनट, चलिए ध्यान दीजिए मेरे भाई। ओह चलिए थोड़ा सा एडजस्टमेंट में दिक्कत है, ये आपको भी बताया गया। देखिए मेरे भाई, लुक एट क्या है, लुक एट। तो ध्यान रखना है कि जो बच्चे लुक एट में पिक किए हैं, बिल्कुल आपने सही जवाब दिए हैं, पिक लुक एट ही होगा, क्योंकि लुक एट, लुक मेरे भाई एक वर्ब है, लुक एक वर्ब है और इसके साथ एक प्रीपोजिशन एट लगता है, जिसका मतलब होता देखना। क्या होता है? देखना। तो लुक एट का मतलब देखना, और यही सेंस में कह रहा है उस पेंटिंग को देखो, उस पेंटिंग को देखो, देखने के सेंस में है, इसलिए लुक के साथ एट का प्रयोग होगा। राइट ऑप्शन बिल्कुल आपने सही जवाब दिया है, बिल्कुल सही जवाब कुछ बच्चे दिए हैं, राइट ऑप्शन बी होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर, और अगले अगला क्वेश्चन लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए, ध्यान से पढ़िए, आपको मॉडल वर्ब से रिलेटेड क्वेश्चन है, जल्दी कीजिए, जल्दी कीजिए। चलो कुछ बच्चे जवाब सी दे रहे हैं, कुछ बच्चे डी दे रहे हैं। चलो चलो नीतीश कुमार, चलो जल्दी करो, चलो चलो Gudiya Kumari, Gudiya Kumari right option B दी है। चलो चलो देखते हैं कौन कौन सही जवाब दे पा रहे हैं। चलिए जल्दी कीजिए, जल्दी कीजिए भाई, चल जल्दी कीजिए। चलो राजकिशोर राइट ऑप्शन ए। चलो देखो राइट ऑप्शन क्या होना चाहिए। कहता है ड्राइवर, चलिए क्वेश्चन है ड्राइवर्स खाली स्थान not drive over the speed limit. आपकी जो है ड्राइवर को कह रहा है, एक सलाह है, एक एडवाइस है कि ड्राइवर को जो है स्पीड जो है वह लिमिट जो दी जाती है उसको ओवर नहीं करना चाहिए। मतलब जो सीमित स्पीड है, जो एक समान चालक को एक सीमित स्पीड में रखना चाहिए, उससे ज्यादा स्पीड उसे ड्राइवर को नहीं चलाना चाहिए, ड्राइव नहीं करना चाहिए। एक सलाह है, एक एडवाइस है, इसलिए राइट ऑप्शन आपका होगा शुड। मतलब एक ड्राइवर को ओवर स्पीड गाड़ी नहीं चलाना चाहिए, तो आपका राइट ऑप्शन होगा शुड। चले अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर जल्दी बताना है। थोड़ा सा आज एडजस्टमेंट में दिक्कत हुआ है और बहुत दिनों के बाद लाइव आए हैं, चलो कल से दिक्कत नहीं होगी। जल्दी करो सारे बच्चे, जल्दी करो। क्वेश्चन है either of the two girls खाली स्थान एक्सेप्टेबल। जल्दी करना है आपको, सहायक क्रिया आपको भरना है। इज होगा, आर होगा, हैव होगा या हैज होगा। जल्दी करो। जो बच्चे नहीं जुड़ पाए हैं उसे आज की क्लास का लिंक शेयर कर दो। बहुत ही शानदार आपका आज का सेशन चलेगी। जल्दी करो, जल्दी करो। बहुत सुंदर। चले अधिकांश बच्चे की जवाब बी आ रहा है, आरती कुमारी की भी जवाब बी है। चलो चलो, रोशन कुमार का भी जवाब इज है। चले देखिए मेरे भाई आपका क्या है, कारण क्या है, ध्यान से समझिए, ध्यान से समझिए। क्वेश्चन क्या है, आपने आपको पढ़ाया गया होगा, ध्यान दो, पढ़ाया गया होगा ईच, आइदर, नाइदर, ये चीज आपको बताया गया होगा। आपने सिंटैक्स टॉपिक पढ़े थे, वहां बताया गया होगा ईच, आइदर, नाइदर के बाद कोई प्रीपोजिशन ऑफ आए, उसके बाद आने वाला जो नाउन होगा वह प्लुरल नाउन होगा, लेकिन वर्ब हमेशा क्या होगा, सिंगुलर होगा। वर्ब हमेशा क्या होगा, सिंगुलर होगा। याद रखना है, ईच, आइदर, नाइदर हमेशा सिंगुलर है और सिंगुलर वर्ब लेगा, इसलिए each, either, neither, any, every, none, ध्यान दे, someone, somebody, something, anyone, anybody, anything, everyone, everybody, everything, no one, nobody, nothing, यह सब हमेशा सिंगुलर है, सिंगुलर वर्ब लेता है। याद रखना इस चीज को। चलो क्वेश्चन आपका है मेरे भाई आइदर, और आइदर के बाद आने वाला वर्ब हमेशा क्या होगा, सिंगुलर होगा, इसलिए राइट ऑप्शन आपका, राइट ऑप्शन क्या होगा, राइट ऑप्शन आपका ऑप्शन ए होगा। ओके, चले अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। चले, बहुत ही आनंद आ रहा, जल्दी जल्दी सारे बच्चे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो और पढ़ने के बाद जो क्वेश्चन आपको सही लगे उसको फिलअप करो, टिक करो, बताओ। चलो, और आप लोग जल्दी जल्दी शेयर करो, लाइक करो। ओके, चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। सी खाली स्थान है यार नेक्स्ट वीक, बताना है, जल्दी बताओ, जल्दी करो, बताओ क्या होना चाहिए, जल्दी बताओ भाई। आपकी क्वेश्चन ये आपका टेंस से रिलेटेड है। चलो कुछ बच्चे ए बता रहा है, चलो चलो जल्दी करो, कुछ बच्चे सी। चलो सत्यम कुमार का भी जवाब आ रहा। चलो नीतीश कुमार, रुपेश यादव, चलो चलो कुछ बच्चे बी सी डी। चलो सब सारे बच्चे की जवाब अलग अलग आ रहा। चंदन, चंदन, पंकज का जवाब ए है। चलो देखते हैं आपका क्वेश्चन है, कहता है, ध्यान दो मेरे भाई, ये आपका है नेक्स्ट वीक। क्या है? नेक्स्ट वीक। ध्यान दो, नेक्स्ट वीक का मतलब, नेक्स्ट का मतलब होता अगला, आने वाला समय। तो जब कोई काम, जब कोई क्रिया आने वाला समय में होता है तो उस एक्शन को हम फ्यूचर में रखते हैं। ध्यान रखें मेरे भाई, next, next day, next month, next year, tomorrow, यह सब आने वाले समय को दिखाता है और आने वाला समय के लिए प्रेजेंट फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग करते हैं। और फ्यूचर इंडेफिनिट का मतलब शैल या विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा, शैल या विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा, इसलिए राइट ऑप्शन आपका डी होगा। क्या होगा? राइट ऑप्शन डी होगा। चलिए, कुछ बच्चे की जवाब ए आ रहा था, कुछ का डी आ रहा था, लेकिन मेरे भाई थोड़ा सा पढ़िए, क्वेश्चन को पहले पढ़िए, समझिए, तब उसकी आप सिलेक्शन करके कमेंट कीजिए कौन सा होना चाहिए। इसलिए आपसे विनती है कि आप पहले क्वेश्चन को पढ़े, निश्चित रूप से आप जवाब देंगे। आप अवेलेबल है, मतलब आप कैपेबल है, आपके अंदर वह क्वालिटी है, आप जवाब दे सकते हैं, बशर्ते आप पहले क्वेश्चन को पढ़िए, पढ़ने के बाद क्वेश्चन की जवाब दीजिए। क्या सही है ना? करोगे ना? चलो बिल्कुल बिल्कुल अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, ध्यान दो, ध्यान दो, क्वेश्चन को देखिए। ही खाली स्थान वीडियो गेम्स, क्या होना चाहिए? Had playing, am playing, are playing, is playing, क्या होना चाहिए? क्या होना चाहिए? चलो यस सर, यस सर, चलो जवाब बताओ, जवाब बताओ भाई, जवाब बताओ। चलो राजू, राजू, सुमन, चलो कुमार, सत, सतीश जल्दी करो, पंकज आर्मी जल्दी, ए ए ए, चलो जल्दी करो, चलो चलो चलो, कुछ बच्चे इज प्लेइंग बता रहा है। चलो अच्छा, देखते हैं क्या होना चाहिए। चलिए अधिकांश बच्चे की जवाब आ रहा है, आइए देखते हैं क्या होना चाहिए। सबसे पहले ये बता दो, वाक्य का आपका सब्जेक्ट क्या है? आपके इस क्वेश्चन का सब्जेक्ट क्या है? आपका क्वेश्चन का सब्जेक्ट है ही। क्या है मेरे भाई क्वेश्चन का? ये आपका ही है। पहले बताओ ही सिंगुलर सब्जेक्ट या प्लुरल? Singular subject. ही के साथ इज दे या आर? ही के साथ इज की आर? इज, आर का इस्तेमाल नहीं होगा। चलिए, क्या ही के साथ एम लगा है? बिल्कुल नहीं, तो इसलिए एम भी नहीं होगा। चलो अब बताओ मेरे भाई, हैज हैव हैड का शादी सगाई वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ हुआ है। ध्यान रहे मेरे भाई, हैज हैव हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा, इसलिए हैज हैव हैड के साथ बिफोर नहीं आएगा, इसलिए राइट ऑप्शन आपका डी होगा। अधिकांश बच्चे की जवाब डी आ रहा था, बिल्कुल आपने सही जवाब दिया है। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, ध्यान देना है मेरे भाई। ही किल्ड द टाइगर, खाली स्थान द गन, बताना है, जल्दी बताना मेरे भाई। और आगे से आपके स्क्रीन पे टाइम भी आएगा, आप देख लो ये स्क्रीन पर आपको टाइम आएगा, लेकिन आज किसी कारणवश वह प्ले नहीं हो पाया, लेकिन आगे से सेटिंग सही वे में हो जाएगा, एडजस्टमेंट हो जाएगा। चलो चलो जल्दी करो, चलो फटाफट सारे बच्चे जुड़ो। जो बच्चे जुड़े हैं, जो बच्चे जुड़े हैं, आज थोड़ी सी परेशानी होगी, लेकिन कल से मजा आने वाला है, जल्दी करो। चलो चले चले, अधिकांश बच्चे की जवाब सी आ रहा है, देखते हैं क्या होना चाहिए मेरे भाई। कहता ही किल्ड द टाइगर, मतलब उन्होंने टाइगर को मारा। मारने वाला हथियार क्या है, मारने वाला यंत्र क्या है? तो गन है। क्या है? गन है। याद होगा प्रीपोजिशन में हमने आपको बताया था, अगर आप नहीं जानते तो ध्यान से सुन ले। जब कोई काम, जब कोई क्रिया मानव के यंत्र के, मतलब मानव के शरीर के अंग के द्वारा हो या कोई यंत्र के द्वारा जब कोई काम संपादित हो तो हम विथ का प्रयोग करते हैं। लेकिन जब कोई काम मानव के द्वारा संपादित हो तो बाय लगेगा, लेकिन जब कोई काम शरीर के अंग या यंत्र के द्वारा संपादित हो तो विथ का प्रयोग होता है। यहां आपका गन जो है ये यंत्र है और यंत्र के द्वारा कोई काम संपादित होगा विथ का प्रयोग होगा, इसलिए राइट ऑप्शन सी होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बताना है choose the correctly spelled word, सही वर्ड चुनना है। चले जल्दी करो, जल्दी करो मेरे भाई, क्या होना चाहिए? कमिटी का सही स्पेलिंग वर्ड क्या है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। चलो चलो चलो, कुछ बच्चे के जवाब ए आ रहा है। चलो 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 जल्दी करो, कुंदन, किशोर, जल्दी करो, जल्दी करो।
अभिषेक कुमार पंडित, चलो सी जवाब दे रहा है, क्या होना चाहिए? चले मेरे भाई आपका समय समाप्त हुआ। कमिटी का सही स्पेलिंग होगा C O double M I T double E, right option आपका ए होगा। क्या होगा? ए होगा। और अधिकांश बच्चे जवाब दे रहे थे सी, कुछ बच्चे जवाब ए दे रहे थे, कुछ सी दे रहे थे। चलिए आपके क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन आपके सामने आया है। आपका ये बुक का है, ए मैरिज प्रपोजल का ये क्वेश्चन है। एंटोन चेखव ने ये टॉपिक लिखे हैं, जल्दी बताना है। A marriage proposal is a marriage proposal क्या है? ट्रेजेडी है, कॉमेडी है, ट्रेजेडी कॉमेडी है या नन ऑफ these है? जल्दी बताना है, जल्दी बताना है, जल्दी। चले कुछ बच्चे बी, चलो कुछ बच्चे सचिन डी जवाब दे रहा है। चलो सचिन थोड़ा सा देखो क्वेश्चन को क्या होना चाहिए, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी। कुछ बच्चे बी जवाब दे रहा है, चलो जल्दी करो, चलो जल्दी। आशीष कुमार बी, चलो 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 जल्दी करो, जल्दी जल्दी जल्दी। जितेंद्र जी जल्दी करो, जल्दी करो। आपके क्वेश्चन ए मैरिज प्रपोजल एक कॉमेडी नाटक है मेरे भाई, ये एक ड्रामा है ए मैरिज प्रपोजल जिसको एंटोन चेखव ने लिखे हैं मेरे भाई। ए मैरिज प्रपोजल में तीन कैरेक्टर है, तीन कैरेक्टर आपको पता है ना मेरे भाई, वन एक्ट प्ले नाटक है, तीन कैरेक्टर है, लुमोव है, चुबकोव है और नटालिया है। बिल्कुल आपने बड़ी ही आनंद लिए थे इस टॉपिक में। तो ए मैरिज प्रपोजल क्या है? एक कॉमेडी है, राइट ऑप्शन बी होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, the great scholar and poet Khalistan died, बताना है। ये आपका सिंटैक्स क्वेश्चन है, सहायक क्रिया आपको हेल्पिंग वर्ब भरना है। हैव होगा, हैज होगा, आर होगा या वेयर होगा। जल्दी करो, जल्दी करो, बहुत ही आनंद आने वाला है। बस इसी टाइप का क्वेश्चन आपके Bihar board जो 4 फरवरी को एग्जाम होने वाला है, इसी टाइप का क्वेश्चन होगा। और कल, कल से आपका जो सेट आने वाला है, मॉडल सेट कल से जो हम करवाएंगे वो बिल्कुल Bihar board पर आधारित होगी, जिसमें आपको 30 क्वेश्चन ग्रामर से होगा और 20 क्वेश्चन आपसे बुक से होगा और 50 क्वेश्चन आपको करवाना है। इसलिए आप पेशेंस रखें और सारे क्लास अपडेट करें, निश्चित रूप से आपको क्वेश्चन दिक्कत नहीं होगा। सारे क्वेश्चन Bihar board में 4 फरवरी को जो एग्जाम होने वाला है आपको बनेगा। बस जुड़े रहे, जो एक्सप्लेनेशन होगा, जो बताया जाएगा उसको ध्यान से सुनना भी है। और मेरे भाई आपको बताया गया है ध्यान होगा, एंड के द्वारा अगर दो पद पोस्ट आपस में जुड़ा हो और दोनों में से किसी एक में प्रीपोजिशन लगा हुआ रहे तो वह सिंगुलर होंगे और सिंगुलर वर्ब लेंगे। फिर से ध्यान से सुन लो, फिर ध्यान से सुन लो मेरे भाई, आपको ध्यान रहे कि एंड के द्वारा दो अगर आपको नाउन पद पोस्ट, इधर भी नाउन रहे पद पोस्ट, और दोनों में से दोनों में से किसी एक को आर्टिकल्स ए एंड द प्राप्त हो तो बस आने वाला वर्ब क्या होगा, सिंगुलर होगा। इसको भी ए एंड द प्राप्त हो और इसको भी ए और एन द प्राप्त हो तो आने वाला वर्ब क्या होगा, प्लुरल होगा। तो याद रहे मेरे भाई, एंड के द्वारा दो पद पोस्ट आपस में जुड़े हो, दोनों में से प्रथम को आर्टिकल्स ए एंड द प्राप्त हो, आने वाला वर्ब सिंगुलर होगा, दोनों को प्राप्त हो, आने वाला वर्ब प्लुरल होगा। तो आप देख लो मेरे भाई, ये पोइट में ए एंड द नहीं लगा हुआ है, स्कॉलर जो ग्रेट स्कॉलर में द लगा हुआ है, अर्थात एक ही इंसान है जो स्कॉलर भी है और पोइट भी है, इंसान एक ही है, इसलिए आने वाला वर्ब सिंगुलर होगा। तो बिल्कुल सही, कुछ बच्चे की जवाब, कुछ बच्चे की जवाब बी आ रहा था, बिल्कुल आपने सही जवाब दिया है, राइट ऑप्शन बी होगा। बिल्कुल मजा आ गया, अधिकांश बच्चे ने जवाब बी दिया है, आनंद आ गया भाई। इसी तरह जवाब देते रहो, खुश खुश हो गए मेरे भाई। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपके क्वेश्चन स्क्रीन पे है, आर्टिकल्स का क्वेश्चन है, फिलअप करना है, सही ऑप्शन चुनना है, बताना है। होली इज खालिस्तान इंपोर्टेंट फेस्टिवल, क्या होगा? ए होगा, एन होगा, द होगा, या कोई आर्टिकल्स का प्रयोग नहीं होगा। चलिए कुछ बच्चे द बता रहा है, कुछ बच्चे सी ऑप्शन बता रहा है। जल्दी करना है, जल्दी करना है, अटपटा क्वेश्चन नहीं बता, मतलब जवाब नहीं देना। रवि कुमार, चंदन कुमार, जल्दी करो, बिल्कुल सही। चलो कुछ बच्चे तो बिल्कुल सही जा रहे हैं, बिल्कुल सही जा रहे हैं। चलो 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 मेरे भाई ध्यान दो, कहता होली जो है एक महत्वपूर्ण त्योहार है। तो मेरे भाई एक महत्वपूर्ण त्योहार है, तो मेरे भाई जब एगो एक ठो की बोध होगा तो ए और एन का प्रयोग होगा। क्या होगा? ए और एन का प्रयोग होगा। तो यहां मेरे भाई कहता होली जो है एक महत्वपूर्ण त्योहार है, तो एगो एक ठो तो जल्दी ए होगा या एन होगा, द का इस्तेमाल नहीं होगा। जल्दी बताओ, ए होगा या एन? इंपोर्टेंट, चलो होगा Holi is an important festival, right option B. चलो कुछ बच्चे बिल्कुल सही जवाब दे रहे थे, बी ऑप्शन दिए थे। चलो चलो बहुत बढ़िया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। जल्दी बताना है, जल्दी बताना। कहता what did the poet throw on the snake? Snake के ऊपर कवि ने क्या फेंके? याद होगा आपने स्नेक पोइम पढ़ा, डी एच लॉरेंस का आपने पोइम पढ़े थे स्नेक, डी एच लॉरेंस, जो कवि जो है डी एच लॉरेंस ने जो गए थे पानी पीने के लिए अपने पीचर के साथ और कैरब ट्री के नीचे जो खड़े थे, खड़े होकर वह स्नेक के सारे दृश्य को देख रहे थे, देखने में उसे आनंद आ रहा था। जब स्नेक पानी पीकर जब वो अपने छिद्र में उस क्रैक में जब वह वापस जाने लगे थे तो कवि ने उसके ऊपर क्या फेंका? लोटा फेंक दिया। वह जो पीचर के साथ गया था, घड़ा के साथ, उसको फेंक दिया। क्या फेंका जल्दी बताओ। चलो कुछ बच्चे तो सी ऑप्शन दे रहे हैं। चलो अमोल कुमार, अमोल कुमार, चलो चलो देखते हैं क्वेश्चन क्या होना चाहिए। चलिए कुछ बच्चे ए दे रहे हैं। देखो भाई पढ़ लिख के क्वेश्चन की जवाब दो और पटा दोगे नो तो मजा नहीं आता है। चलो चलो मेरे भाई, तो कवि ने क्या फेंका था? एक क्लैम्सी लॉग फेंका था, एक बेढंग डंडे फेंके थे। जब कवि जो है उस कैरब ट्री के नीचे जब खड़े होकर जब वह देख रहे थे तो वह स्नेक पानी पीकर पुनः वापस जब जाने लगे तो कवि को लगा ये जो खूबसूरत दृश्य है अब देखने को नहीं मिलेगी, इसलिए उसके अंदर से एक आवाज आया कि क्या देख रहे हो मूर्ख, उठाओ डंडा और मार डालो, इसे मार डालो। इसलिए उन्होंने बगल में बेढंग डंडे रखा हुआ था, उसको उठाया और उस पर फेंक दिया। तो क्या फेंका? एक क्लैम्सी लॉग फेंका। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, जल्दी बताना है क्या होगा, आपको बताना है। इनडायरेक्ट नरेशन, नरेशन से क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, कहा था इनडायरेक्ट नरेशन। चलिए चल जल्दी बताना है क्या होगा, होना चाहिए। पढ़ के जवाब दो, अटपटा मत दो। क्वेश्चन नरेशन का है, क्वेश्चन अटपटा नहीं देना है। ए, कुछ बच्चे बी दे रहे हैं, चलो कुछ बच्चे सी जवाब दे रहे हैं। चलो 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 जल्दी करो। चलो सी, ए, ए, सी, चलो कुछ अलग अलग जवाब मिल रहा भाई, तैयार नहीं किए हो, दिक्कत है, तैयार करो। ग्रामर के क्वेश्चन को पढ़ो, मतलब जितना टॉपिक आपका सिलेबस में है सारे क्वेश्चन को प्रैक्टिस करो, अर्थात सारे टॉपिक को प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाएगा। पहले कुछ थ्योरी को, कुछ थ्योरी का मतलब प्रैक्टिस करो, थ्योरी का है ना, थ्योरी जब प्रैक्टिस हो जाएगा तो उसके बाद टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन बनाओगे। ओके, थोड़ा सा आज थोड़ा नर्वस भी हूं क्योंकि एडजस्टमेंट सही वे में नहीं हुआ, इसलिए थोड़ा सा अटपटा लग रहा है और थोड़ा सा माइंड मेकअप उस तरह नहीं है जिस तरह होना चाहिए। चूंकि हमने सोच के आया था चलो आज बहुत ही खूबसूरत प्रैक्टिस करवाएंगे, लेकिन यहाँ एडजस्टमेंट नहीं हुआ, कैमरा सही वे में नहीं लगा, बोर्ड काम नहीं करा, घड़ी जो वॉच लगाए थे स्क्रीन पे टाइम वो एडजस्ट नहीं हुआ, जिसकी वजह से आज थोड़ा सा नर्वस फील कर रहा हूं, थोड़ा अच्छा मतलब महसूस नहीं कर रहा हूं, लेकिन कल से ठीक रखूंगा। चलो आप लोग थोड़ा सा पेशेंस बनाओ, क्वेश्चन की जवाब दो। चलो कुछ बच्चे B B C B C, चलो चलो देखते हैं क्या होना चाहिए। आओ मेरे भाई देखो क्वेश्चन क्या होना चाहिए। चलो चलो देखते हैं क्वेश्चन, बोर्ड पर ध्यान दो। क्वेश्चन आपको ये आपको कह रहा है कि इनडायरेक्ट नैरेशन में बदलिए। पता है मेरे भाई रिपोर्टिंग सब्जेक्ट आपका ज्यों का त्यों आएगा। चलो ठीक, रिपोर्टिंग सब्जेक्ट चूंकि ये वर्ब है, ये इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपको डब्ल्यू एच क्वेश्चन है, इसलिए जब इंट्रोगेटिव सेंटेंस इन्वर्टेड कॉमा में हो तो आपको चेंज करना था, आपको पता है कि आपको चेंज करना था रिपोर्टिंग वर्ब आस्क में, ऑलरेडी पहले से बदला हुआ है इसलिए आस्क ही होगा। ओके, रिपोर्टिंग ऑब्जेक्ट उतार देंगे, इन्वर्टेड कॉमा के बदले में उसी डब्ल्यू एच वर्ड का प्रयोग करेंगे, व्हाट का व्हाट ही आ जाएगा। ओके, व्हाट का व्हाट ही रहेगा। यहां तक कोई दिक्कत? चलिए अब ध्यान दो, ध्यान दो। अब देखो इसको एसर्टिव में बदलना है, किसमें? एसर्टिव बदलोगे तो यू वांट, और आपको पता है कौन पर्सन है, यही तो दिक्कत है। चलो कौन पर्सन? सेकेंड पर्सन है ना, और सेकेंड पर्सन बदलता है रिपोर्टिंग ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट क्या है? ही, हिम है, इसलिए इसका ही होगा। ये आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है और बदलता है पास्ट में, we to में बदलेगा, इसलिए वांटेड होगा। क्या होगा मेरे भाई? वांटेड होगा। बोर्ड भी सही वे में काम नहीं कर रहा है। चलो तो आपका राइट ऑप्शन क्या होना चाहिए? C, ask him what he wanted, right option B. चलो अधिकांश बच्चे बी दे रहा था, बिल्कुल आपने सही जवाब दिया है, मजा आ गया। चलो नैरेशन में गजब गजब तुम लोग बनाए हो। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है डू यू खाली स्थान योर फर्स्ट टीचर। जल्दी बताना है, जल्दी बताना, बिल्कुल आसान है और ये आसान क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल आपको हम क्लास में भी पढ़ाए हैं और जो बच्चे जो बच्चे आप हो सकता है हमारे यहाँ नहीं पढ़े हो तो कहीं ना कहीं तो आप पढ़े होंगे, बिल्कुल आप जवाब दे सकते हो। चलो कुछ बच्चे सी दे रहे हैं, कुछ बच्चे ए दे रहे हैं, लेकिन आप अच्छे जवाब दो भाई, आशा आपसे करते हैं कि आप जवाब देंगे सही। चलो अब देखते हैं मेरे भाई, कुछ बच्चे तो बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं और अभी तक जो भी क्वेश्चन बना है ना बिल्कुल आपने सही जवाब दिया है। अब बताओ मेरे भाई, डू क्या है वर्ब का? आपको पता है do does did, do does did के साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। डू डज और डीड के साथ, यही एक समस्या है। चलो कल से ठीक रहेगा ये सब सेटिंग। डीड के साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, तो याद रहे यहां वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, फोर्थ फॉर्म है, ये तो फ्यूचर में दिया गया है, इसलिए राइट ऑप्शन आपका होगा बी। और अधिकांश बच्चे ने बी जवाब दिए हैं, बिल्कुल सही। अगले क्वेश्चन की ओर चलो, बताना है पैसिव वॉइस, जल्दी करो, आपके स्क्रीन पर वॉइस है। क्वेश्चन है he is reading a novel, जल्दी बताना है पैसिव वॉइस, जल्दी करो, यह सब में अब टाइम नहीं लगना चाहिए। चलो बढ़िया से प्रैक्टिस करो। रुपेश कुमार, चलो चलो जल्दी करो, अधिकांश बच्चे सी दे रहा है, देखते हैं क्या होना चाहिए। चलो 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 जल्दी करो। कुछ बच्चे ए भी टिक लगा रहे हैं, आशीष कुमार, पूजा, चलो जल्दी करो, चलो चलो। तो मेरे भाई आपका राइट ऑप्शन क्या होगा? आपको पता है आपका ऑब्जेक्ट ए नोबेल। चलो देख लेते ए नोबेल। आपको पता है कि ए नोबेल वर्ब का कौन फॉर्म है? फोर्थ फॉर्म, और फोर्थ फॉर्म आपको बदलता है बीइंग प्लस भी थ्री में, तो क्या होगा? A novel is, a novel is being read by him, a novel is being, a novel is being read by him. बिल्कुल बिल्कुल अधिकांश बच्चे सी ऑप्शन चूज कर रहे थे, आपने सही जवाब दिया है। चलो मजा आ गया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जल्दी बताओ, I shall help you if you Khalistan to me. चलो मेरे भाई ये टेंस का क्वेश्चन है और कुछ बच्चे की जवाब सही नहीं जा रहा है, तो आप पेशेंस रखो, दस प्रैक्टिस आपको करवाया जाएगा, दस क्लास आपको ऑनलाइन दी जाएगी और हर रोज आप थोड़ा सा ध्यान दोगे, सुनोगे, कुछ एक्सप्लेनेशन भी सुनोगे, ध्यान में रखोगे तो क्वेश्चन बन जाएगा। हुआ मेरे भाई? चलो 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 बच्चे, कुछ बच्चे बी, कुछ बच्चे सी, चलो जल्दी करो जल्दी करो, जल्दी बताओ क्या होना चाहिए। कुछ बच्चे ए, कुछ बच्चे तो ओ लगा रहे भाई, ओ क्या है भाई?
बी, बी, चलो जल्दी करो, जल्दी करो, बी, बी। चलो अधिकांश बच्चे की जवाब बी आ रहा है, देखते हैं क्या होना चाहिए। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बच्चे बी दे रहा है, बी दे रहा है, बी दे रहा है, कुछ बच्चे सी भी लगा रहा है, लेकिन मेरे भाई आपका राइट ऑप्शन बी होगा। क्या होगा? बी होगा। क्या कारण है क्यों बी होगा? आप ध्यान दो, आपको बताया गया था या आपने पढ़े होंगे, जब दो सेंटेंस एक साथ हो, कितने? दो सेंटेंस एक साथ हो, दोनों सेंटेंस फ्यूचर में हो, किसमें हो? फ्यूचर में हो, दोनों में से किसी एक में कंडीशन लगा हुआ हो, कंडीशन में इफ लगा हुआ हो, व्हेन लगा हुआ हो, है ना, अनलेस लगा हुआ हो, अनटिल लगा हुआ हो, यह सब जिसमें लगा हुआ रहेगा वह बनेगा शैल या विल प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और जिसमें नहीं लगा हुआ है वह वाला सेंटेंस बनेगा भी वन या भी फाइव से। ओके, ध्यान दो, क्वेश्चन पूछता है इस तरह का, और आपके बोर्ड में इस तरह की क्वेश्चन देखने को मिली है। ध्यान से सुनो, जब दो सेंटेंस एक साथ हो, दोनों सेंटेंस फ्यूचर में हो, किसी एक में शर्त लगा हुआ हो, जिसमें शर्त लगा हुआ रहेगा वह बनेगा, वह बनेगा किससे, किससे बनेगा, किससे? चलो ध्यान दो, क्वेश्चन पे आ जाओ, पहले क्वेश्चन पे आ जाओ। जिसमें शर्त लगा हुआ रहेगा, उल्टा हो गया, चलो ध्यान दो, उल्टा हो गया, सॉरी थोड़ा सा उल्टा हो गया। चलो जिसमें शर्त लगा रहेगा वह बनेगा भी वन या भी फाइव से, और जिसमें शर्त नहीं लगा हुआ रहेगा वह बनेगा, ध्यान दो, शैल या will plus V one, shall या will plus V one. चलो ध्यान दो, जिसमें शर्त लगा हुआ रहेगा वह बनेगा भी वन या भी फाइव से, और जिसमें शर्त नहीं लगा हुआ रहेगा वह बनेगा शैल या will plus V one. Clear हुआ? फिर सुन लो, जब दो सेंटेंस एक साथ हो, दोनों सेंटेंस सॉरी फ्यूचर में हो, दोनों सेंटेंस में से किसी एक में शर्त लगा हुआ रहे, जिसमें शर्त लगा हुआ रहेगा वह बनेगा भी वन या भी फाइव से, जिसमें शर्त नहीं लगा हुआ रहेगा वह बनेगा शैल या will plus V one से। आओ, तो इसलिए आपका क्वेश्चन आपका क्या है, देख लो, शर्त लगा हुआ सेंटेंस है, यह बनेगा भी वन या भी फाइव से, यू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होगा, इसलिए आपका बी होगा। कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। थोड़ा सा पेशेंस रखो, जल्दी करो, जल्दी करो। क्वेश्चन है आई खाली स्थान स्पीक हिंदी, बताना है डज नॉट होगा, हैज नॉट होगा, डू नॉट होगा या हैड नॉट होगा, जल्दी बताओ।
जल्दी करो। कुछ बच्चे D C C C A, चलो चलो जल्दी करो। सुधीर कुमार जल्दी करो, चलो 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 जल्दी जवाब दो, क्या होगा राइट। देखो भाई इसी तरह के क्वेश्चन आपकी बोर्ड में मिलती है, आप ध्यान से बनाएं, थोड़ा सा हंसी मजाक मत करो, सही वे में करो। समय मूल्यवान है, आपका कीमती समय है, अगर आप दे रहे हैं तो सही वे में काम कीजिए। चलिए अब बताना मेरे भाई, सबसे पहले ये बताओ, ये आपका स्पीक वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, स्पीक वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, और आपको पता है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म, ध्यान दो, और आई क्या है मेरे भाई, आई के साथ डज का इस्तेमाल नहीं होता है, और अगर हैज होता तो हैज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा, इसलिए ये भी नहीं होगा। और हैड होता तो हैड के साथ भी वर्ब का थर्ड फॉर्म होना चाहिए, जो ये भी नहीं होगा। आई के साथ डू आता है और डू डज के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, इसलिए राइट ऑप्शन आपका होगा सी, बिल्कुल। चलो
बीस तक पढ़ा बीस तक नहीं तो पच्चीस क्या था?
चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, पोस्ट दिस का था, post this letter, post this letter, जल्दी करो जल्दी करो, पोस्ट दिस लेटर, ये आपको बताना पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस बताना है, जल्दी करो, चलो चलो जल्दी करो। चलिए चलो अब देख लो भाई, आपको कह रहा पैसिव वॉइस में चुनने के लिए थोड़ा सा पेशेंस रखो। चलो चलो देखो पैसिव वॉइस ये आपका कहता है पोस्ट दिस लेटर, इस पत्र को पोस्ट करो, इस पत्र को पोस्ट करो। चलो भाई, तो इस पत्र को पोस्ट करो, ये ऑर्डर है, और याद होगा ऑर्डर वाले वाक्य का पैसिव वॉइस बनाने के लिए आपका ऑर्डर वाले वाक्य का पैसिव वॉइस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये आपका एक्टिव वॉइस है, और इसको पैसिव में बदलने के लिए आपको बताया गया था वाक्य का आरंभ लेट से होगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा, उसके बाद बी दिया जाएगा, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म होगी। ओके, कोई दिक्कत भाई? तो इस तरह से आपका स्ट्रक्चर बनता है, ये आपका पैसिव वॉइस है, ये आपका एक्टिव वॉइस है। तो आपको क्या इसमें बदलेगा, लेट आएगा, लेट के बाद इसमें ऑब्जेक्ट क्या है, this let, let this letter, let this letter, this let this letter और लेट दिस लेटर। ओके, अब उसके बाद क्या चाहिए, बी चाहिए आपको, इसमें बी नहीं है, इसमें बी नहीं है, इसमें नहीं है, इसलिए आपका आपका राइट होगा लेटर, मतलब let this letter be posted, right option होगा बी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे, देयर इज ए ब्रिज खाली स्थान द रिवर। चलो जल्दी करो, जल्दी करो भाई, जल्दी करो। देयर इज अ ब्रिज खाली स्थान द रिवर, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार Bihar board ये क्वेश्चन पूछ चुके हैं। चलो जल्दी करो। There is a river, sorry, there is the bridge खाली स्थान द रिवर होगा। चलिए तो मेरे भाई आपका जो है याद होगा मेरे भाई, जो आपके नदी होता है ना, नदी के ऊपर जो पुल होता है ना, तो वह नदी के ऊपर होता है और स्पर्श में नहीं होता है। तो ध्यान रखे मेरे भाई, तो क्या होगा, there is a bridge over the river. क्या होगा, ओवर द रिवर. ओवर का मतलब ऊपर, नदी के ऊपर है, स्पर्श में नहीं है और कम से कम दो दिशा से बंद है, तो ओवर का प्रयोग होता है। तो आपका राइट ऑप्शन होगा ओवर, राइट ऑप्शन ए। चलो अगला क्वेश्चन की ओर बढ़े। चलो जल्दी करो, जल्दी बताओ क्या होना चाहिए, जल्दी करो, जल्दी करो। चलो आपको देख लो भाई, वाज है और वाज के साथ दो दो कंडीशन आपका क्रिएट होगा, या तो वाज या वेयर के साथ आप वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाएं। ओके चलो मान लो वॉइस के अनुकूल, वॉइस के अनुकूल आपका वाज वेयर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा। ओके लेकिन अगर टेंस, टेंस के अनुकूल वाज वेयर के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म आएगा। ओके चलो अब यहां क्वेश्चन पे ध्यान दो। क्वेश्चन में वाज के साथ आप देख लो बाय लगा हुआ है, तो आपका ये आपका इतना तो आप समझ गए होंगे ये वॉइस की ओर जा रहा है। चलो तो वॉइस के हिसाब से अब बताओ वाज वेयर के साथ भी वन लगेगा? बिल्कुल नहीं। वाज वेयर पहले से एक सहायक क्रिया है तो एक सहायक क्रिया और लगेगी नहीं, एक वाक्य में दो सहायक क्रिया एक साथ नहीं आएगा, ये भी आपका चला गया, इसलिए राइट ऑप्शन आपका बी होगा। अगर आपने वॉइस पढ़ा होगा तो पता होगा आप पहले सब्जेक्ट देंगे, सहायक क्रिया देंगे, वर्ब का थर्ड फॉर्म देंगे, उसके बाद बाय देंगे, उनका सब्जेक्ट इनका ऑब्जेक्ट बनाएंगे और बिल्कुल आपने उसी फॉर्म में है, राइट ऑप्शन आपका बी होगा। कोई दिक्कत भाई? चलो चलो जल्दी करो, जल्दी करो। अगला क्वेश्चन है, पढ़िए भाई, जल्दी कीजिए। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, चलो क्वेश्चन है, while drinking water the snake lifted his head like a. एक snake poem D H Lawrence का ये पोइम है और आपने ये पोइम पढ़े हैं, पढ़े हैं ना। चलो, जब कभी जो है, जब कभी उस कैरब ट्री के नीचे स्नेक को देख रहे थे जो वाटर टॉप पर वह पानी पी रहे थे, तो स्नेक अपने सिर को किस तरह उठाया? कवि को लगा कि स्नेक जो है हमें अस्पष्ट रूप से देख रहे हैं, अस्पष्ट रूप से हमें देख रहे हैं। तो कभी कभी जो है, कवि को जो स्नेक किस तरह देखा तो अस्पष्ट रूप में, लेकिन स्नेक किस तरह अपने सिर को उठाया तो एक मवेशी की तरह। जैसे कि मवेशी को पानी पी, पीने देते हो बाल्टी में, तो मवेशी अपने सिर को उठाता है, पानी पीता है, तब जो सामने में जो इंसान होता है उसे देखकर बोलता है thank you, फिर सिर को अंदर करता, फिर उठाता है, देता, फिर उठाता है। तो स्नेक भी उस वाटर अंदर अपने सिर डालते थे, फिर उठाते थे, फिर डालते थे, फिर उठाते थे। तो कभी कह रहे हैं कि स्नेक उस मवेशी की तरह अपने सिर को उठा रहे थे, इसलिए राइट ऑप्शन आपका होगा सी। चलो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अभी जस्ट बात हुआ था, अभी जस्ट बात हुआ था, आपके क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा मेरे भाई। कहता है where Sita Khalistan back we will discuss the problem. जल्दी बताना है। चलो कुछ बच्चे का सी, कुछ बच्चे डी, जल्दी करो, कुछ बच्चे सी, चलो कुछ बच्चे बी भी ऑप्शन दे रहा है। चलो जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, क्या होना चाहिए? लेकिन अभी हम जस्ट पीछे बताए हैं, बस उसी बेस पर यह भी बनेगा। चलो बी दे रहा, कुछ बच्चे बी ऑप्शन दे रहा, चलो बी, चलो बी, सोनू बी ऑप्शन दे रहा, चलो सोनू बहुत बढ़िया। विकास कुमार बी बता रहा है, चलो देखते हैं। कुंदन कुमार सी बता रहा है, चलो चलो जल्दी करो, देखते हैं किस बच्चे की सही जवाब होता है। कुछ बच्चे तो यस लिख रहा है। चलो चलो मेरे भाई, अभी जस्ट हमने आपको पिछले में बताए, जब दो सेंटेंस एक साथ हो, दोनों सेंटेंस फ्यूचर में हो, दोनों में से किसी एक में शर्त लगा हुआ हो, कंडीशन लगा हुआ हो, जिसमें कंडीशन लगा हुआ रहेगा, if, when, where, यह सब जिसमें लगा हुआ रहेगा, उस वाले सेंटेंस का जो वर्ब होगा वह वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म होगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से बनेगा। लेकिन जिसमें नहीं लगा हुआ रहा वह बनेगा शैल या विल, शैल या विल प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ओके, कोई दिक्कत? चलो गुड। तो आप यहां देख लो, आप यहां देखो क्या है क्वेश्चन। देखो कंडीशन लगा हुआ है, जो कंडीशन वाले वाक्य है वह बनेगा भी वन या भी वन या बी फाइव से, भी वन या बी फाइव से, और जो अदर वाक्य है वह बनेगा शैल या विल प्लस वी वन से बना हुआ है। तो आपका राइट इसमें क्या होगा, सीता के साथ वर्ब का फोर्थ, फोर्थ मतलब फिफ्थ फॉर्म, उसके हिसाब से राइट ऑप्शन आपका बी होगा, राइट ऑप्शन बी होगा। ओके, कोई दिक्कत? और क्वेश्चन, चूंकि क्वेश्चन आपके सामने मतलब आपको करवाने का विचार था 50 क्वेश्चन करवाने का, लेकिन थोड़ा वे में आज बोर्ड सही दे, सही वे में काम नहीं कर रहा, और उस, उस तरह से थोड़ा सा आ, जो काम सही वे में ना हो ना तो थोड़ा सा मजा नहीं आ रहा। तो आज की क्लास को यहीं रोक दिया जाए या और कुछ, कुछ क्वेश्चन लिया जाए? वैसे 50 क्वेश्चन हम करवाएंगे, आप पेशेंस रखो। आज थोड़ा सा एडजस्टमेंट सही वे में नहीं हुआ, लेकिन सब दिन तो ऐसा नहीं होगा ना, कल सही वे में काम करेगा तो हम लोग सही, सही से प्रैक्टिस कर पाएंगे, है ना। थोड़ा सा हम क्या कर, अच्छा फीलिंग नहीं कर रहा हूं, मतलब जो होना चाहिए, है कि नहीं। आप लोगों के साथ जुड़ा हूं इसलिए थोड़ा सा ठीक लग रहा, लेकिन आ, आ, कुछ ठीक नहीं है। ओके, क्या कंटिन्यू किया जाए या कल यहां के बाद आगे किया जाए? मतलब कल अगला सेट लेंगे 50 क्वेश्चन, जिसमें 30 क्वेश्चन आपका ग्रामर का होगा और मतलब 20 क्वेश्चन आपका बुक का होगा। बिल्कुल आपकी बोर्ड मॉडल होगा। जो बच्चे, जो बच्चे 4 फरवरी को एग्जाम देने वाले हैं, आप 10 सेट बनाओ, बहुत ही लाभ होगा। लेकिन जो एक्सप्लेनेशन होगा उसको ध्यान में रखना है, निश्चित रूप से आपको दिक्कत नहीं होगा। तो बताओ क्या करे, कंटिन्यू रखे या कल 8 बजे फिर से एक बार मिले और सही वे में प्रैक्टिस करे? कल सर चलो स्टॉप, ओके ओके, बिल्कुल आप लोग कहीं जाना नहीं है, बिल्कुल हम पर विश्वास रखो, सारे क्वेश्चन आपको बनेगा और दिक्कत नहीं होगा। चार, चार फरवरी को आपका एग्जाम बेहतरीन जाएगा। बस 10 सेट आप कर लो, आज के अतिरिक्त अब 9 सेट आपको बचा है, 9 सेट आपको करवाएंगे। 9 सेट में आप बहुत ही अच्छे प्रिपरेशन होगा। क्योंकि हम 30 क्वेश्चन ग्रामर का इसलिए दिए हैं कि बच्चे को, अधिकांश बच्चे को ग्रामर में ही प्रॉब्लम है, बुक में प्रॉब्लम कम है और बुक में प्रॉब्लम होता भी नहीं है। बस आपको ध्यान से सुनना है और एक्सप्लेनेशन मेन चीज आपका है, क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन मेन चीज है, क्वेश्चन पर ध्यान देना है। तो चलो हम लोग फिर कल मिलेंगे। जो भी बच्चे जुड़े थे बिल्कुल आपको लाभ होगा, हम पर विश्वास रखो, विश्वास करो, निश्चित रूप से आपको प्रॉफिट होगी। सारे क्वेश्चन Bihar board का आपको बनेगा। बस कल से फिर से एक बार जुड़ जाना, निश्चित रूप से लाभ होगा। तो चलो हम लोग पुनः फिर कल मिले। हाँ, ये भी ध्यान में रखेंगे कि आपका टाइम कम लगे, क्योंकि समय आज, आज मतलब अभी आपका समय बहुत ही मूल्यवान है। आप समय ज्यादा देंगे ऑनलाइन में तो फिर वो भी दिक्कत है। और भी पेपर आपका physics, chemistry, biology, math, history, geography जो भी है, कॉमर्स के बच्चे हैं तो सबको कहीं ना कहीं टाइम बड़ी मतलब समय बहुत अभी कहीं ज्यादा लग जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा। ओके, तो हम लोग पुनः फिर कल मिलेंगे, इसी 8 बजे मिलेंगे। आप तैयार रहना, कॉपी खोल के रखना और सारे क्वेश्चन की जवाब कमेंट भी करना, कॉपी में भी लिखना। तो चलो विदा ले, चलो गुड नाइट, गुड नाइट, चलो चलो सारे बच्चे को गुड नाइट। पुनः फिर कल मिलेंगे, आज के लिए गुड नाइट, ओके।